लो गाइस बात कने वारे हैं नागी सेजन सेवन के बारे में नागी सेजन सिक्स अब और फैर जाने वाला है ये बात आप लोगों को फता ही होगी और अपने ओफेर के ट्रैक पर चल रहा है नागी सेजन सिक्स चो एक का पूर अपने सीजन 7 को लेकर बहुत स्यादा एकसाइड़ है और बहुत ही जल आप पो सीजन 7 देखने को मिलने वाला है हाला कि तुरंद के तुरंद आन एर नहीं होगा थोड़ा सा टाइम लेने के बाद नाके सीजन 7 आपको अन एर होते हुए देखने को मिल सकता है खुकि कास्टिंग लग लग फानल हो जुकी है जो बात करने में आले हैं यहां पर कौन हो सक्ती है rogue actress तो काफ़ी चांसे हैं कि यहां पर आपको Μखोनी राय एक बर फिर शें Camёр Dies रोट करती है नजर आ सकती है महीं बात करके यहां पर लीड अक्रस कोई होगी तो चांसे हैं कि प्रियंका चौधरी आपको इशो के अंदर देखने को मिल सकती है आला कि उनका नाम तो लंबे टाइम से सामने आ रहा है और एक तरीके से बिग बॉस की जो एक्रिस रही है वो एकताकपूर के लिए उनका लखी चाम बोला जा सकता है क्योंकि तेजस्वी प्रकास को आप लोगों ने देखी लिया होगा नागिंदी जन्सिक सबसे लॉंग रनिंग सीजन रहा है अभी तक कि जितने भी सीजन्स आये है नागिंके इसे हमें काफी चांसे हैं कि एक बार फिर शेपिक बहुत से ही निकली हुई एक्रिस खुल लिए एकताकपूर देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ होता है क्या प्रियंका चौद्री एक बार फिर शे नजर आएंगी बहुत ही ज़ली एक नए शो में और वो भी एकताकपूर के शो में बाला जे टेल फिल्म के तहत कोई शो करना और वो भी नागिं में ली डेक रस्तो फिर कमाल हो जाएगा उनके करियर का टैनिंग प्रियंट साबित होगा ये शो देखने वाली बात होगी कि आखिर यहां पर एकताकपूर किसे कास्ट करती सब्सक्राइब करने के लिए आ रहे हैं सो एंट्री तो धमाकेदार होने वाली है आपने सभी नागिं को देखा होगा हर एक सीजन की नागिं को यहां पर बुलाया गया था उनकी एंट्री कराई गई थी सीजन 6 में ताकि ट्यार्पी हाइस टाए शो के अंदर सेजन 6 के ट सब्सक्राइब करते हैं लेकिन सीजन 7 में हाई ही चांसे हैं कि मोनिरा आपको गैमे रोल प्ले करते हुए नजर आ सकती हैं सो शो की जो स्टार्टिंग होगी वो ट्यार्पी हाइस टाने वाली है उसके बाद देखने वाली बात होगी कि जो लीड एक्रस होती है उस पर डि देखने एक्रस पर बात होगी पार जार्टिंग विचाविए एक्रस एखने नहीं करते हैं डिला होगी कि आप एक्रस्त करते हैं